Hello, good morning everybody. Welcome to our uh, channel on Only Success. और रोज़ की तरह हम लोग आज अपना हिंदू EDITORIAL और हिंदू newspaper आज डिस्कस करेंगे और उसके बाद में हमेशा की तरह रोज़ पांच vocabulary जो हम लोग vocabulary एनरिचमेंट प्रोग्राम चला रहे हैं उसके तहत पांच vocabulary रोज़ हम लोग डिस्कस करेंगे जो कि newspaper हिंदू से ही होगी। और हम लोग शुरू करते हैं, अब इसको बहुत ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। और अगर सबसे शुरू करने से पहले आप लोगों को बता दूं कि इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें, जिससे कि डे डे टू डे आपको vocabulary एनरिच आपकी होती रहे और newspaper आपका कवर होता रहे। चलिए शुरू करते हैं। पहली न्यूज़ है government says eight lakh EWS cap derived after study. तो इसमें ये न्यूज़ उससे रिलेटेड है कि गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि आपने ईडब्ल्यूएस के लिए ये जो कैप डिसाइड किया है तो आखिर डिसाइड करने के पीछे लॉजिक क्या है। तो उन गवर्नमेंट का ये कहना था कि इसमें जो कैप है, कैप डिसाइड करने से पहले हम लोगों ने पूरा डिटेल्ड स्टडी किया है और स्टडी करने के बाद ही हम लोगों ने कैप डिसाइड किया है। तो जो आप इसको जो काउंसलिंग है नीट स्टूडेंट्स की उसको आप होने दें और इसमें एट लाख के कैप के साथ इसको एज सून एज इसको रिवाइव किया जाए। अब इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो ई डब्ल्यू एस जो रिजर्वेशन लागू किया था एनडीए गवर्नमेंट ने, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था जो कि जो हाईलाइटेड है वो आर्टिकल 103 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 103 के तहत हुआ था। इसको आप लोगों को याद होना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। अगली न्यूज़ है government panel to probe security lapse. ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, ये जब डिटेल्ड आएगा सिक्योरिटी ब्रीच के ऊपर उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। अगली न्यूज जो न्यूज़ है ये TTD Ramakrishna Mission lose FCRA। ये न्यूज़ बेसिकली इसलिए हाईलाइट हो रही है क्योंकि कभी कोई भी एनजीओ, कभी भी जब हम लोग कोई एनजीओ रजिस्टर करते हैं तो उसके लिए एक तरीका होता है, एक प्रोसेस होता है कि एफसीआरए के तहत इसका एनुअल रजिस्ट्रेशन रिन्यू किया जाता है। एफसीआरए का मतलब होता है फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेटरी एक्ट, मतलब कि आप फॉरेन से कितना फंड ले रहे हैं, कितना फंड नहीं ले रहे हैं, आपको गवर्नमेंट को देना पड़ता है। तो बेसिकली ये जो मदर तेरेसा की मदर तेरेसा कुछ मिशनरीज थी उसको गवर्नमेंट ने रिन्यू नहीं किया है, उस वजह से ये न्यूज़ हाईलाइट में। तो गवर्नमेंट ने अभी पूरा एक डाटा दिया है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ वही मिशनरीज़ हैं जो हम लोगों ने रिन्यू नहीं किया है एफसीआरए एक्ट के तहत, बल्कि 6000 से भी ज़्यादा एनजीओज़ हैं जिनको रजिस्ट्रेशन रिन्यू नहीं किया गया है, जिसमें से रामकृष्ण मिशन एनजीओ है उसको नहीं किया गया है। ये देखिए ये दिया गया है, जैसे टीटी तिरुमाला देवस्थानम का एनजीओ है एक है, और शिरडी साई ट्रस्ट है, इस तरह से करके बहुत से हैं। तो इसको गवर्नमेंट ने क्लैरिफिकेशन बेसिकली इसलिए दिया है ताकि ये ना लगे कि एंटी मतलब क्रिश्चियन हो रहा है क्योंकि या एंटी पर्टिकुलर किसी रिलीजियस सेंटिमेंट से प्रभावित होकर ये नहीं किया गया है। अगली न्यूज़ देख लेते हैं। अगली Russia Russia led troops deployed in Kazakhstan. ये अभी देख रहे हैं हम लोग सेंट्रल एशियन जो भी डेवलपमेंट हो रही है, ये वाली न्यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। बेसिकली ये है कि कजाकिस्तान में जो वहाँ का इंटरनल है, इंटरनल मैटर है, वहाँ पे एक अनरेस्ट हो गया है। और अनरेस्ट में ये है कि वहाँ पे प्राइस हाइक कह लीजिए, इन्फ्लेशन कह लीजिए, तो उसमें ये इसकी वजह से जो सिविल अनरेस्ट होने की वजह से वहाँ पे रशिया की लीडरशिप में कुछ ट्रूप्स भेजे गए हैं। बेसिकली ये लोकल ऑर्गेनाइजेशन है जिसको ये बोलते हैं हम लोग सी एस टी ओ। ये देख रहे हैं आप लोग, ये वाला, ये सी एस टी ओ मतलब कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। ये बेसिकली कजाकिस्तान के अलावा पांच और कंट्रीज़ हैं जो इसमें शामिल हैं। अब इसमें शामिल होने के लिए उसमें यह है कि कोई भी सिविल अनरेस्ट है, किसी भी तरीके का अगर कोई मिलिट्री हेल्प चाहिए है एक दूसरे को, तो ये लोग हेल्प करते हैं। तो उसके तहत ये कजाकिस्तान में सिविल अनरेस्ट होने की वजह से ये C S T organisation Russia के लीडरशिप में ये वहाँ पे भेजा गया है। ये बेसिकली ये फ़िलहाल के लिए इतना ही है और इसमें जो एक डिटेल्ड आर्टिकल आएगा तो हम लोग डिस्कस करेंगे इसको। अच्छा, सेकंड स्टेट्स का पेज है। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे आते हैं। Seasonal fluctuation in darter movement being monitored. Basically ये, ये है क्या, ये न्यूज़ देख लेते हैं। World famous Bharatpur bird sanctuary, ये इसमें कुछ फैक्ट्स हैं, इस फैक्ट्स को हम लोग कर लेते हैं। जैसे भरतपुर सेंचुरी कहाँ है, ये पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। भरतपुर सेंचुरी के लिए देव ये आपका है राजस्थान में, इसको ये आप लोग इंपॉर्टेंट है, नोट कर ले कर लीजिए। पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी, बेसिकली पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। अब oriental darter has been classified as near threatened species, इसको आप लोग को पता होना चाहिए, नियर थ्रेटेंड है। अच्छा अच्छा एक चीज़ और बताता हूँ आप लोगों को, एक प्रोग्राम हम लोग शुरू करेंगे कि डे टू डे जब हिंदू न्यूज़पेपर हम लोग डिस्कस करते हैं तो डेली करंट अफेयर्स से रिलेटेड एक हिंदू पे ही बेस्ड एक पांच क्वेश्चन की क्विज डेली इस पे हम लोग डिस्कस किया करेंगे। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग बताइए, मैं इसमें डेली पांच क्वेश्चन की क्विज जो हिंदू से ही रिलेटेड होगी उसको डिस्कस करेंगे। तो इस तरह की जितनी भी न्यूज़ है, भरतपुर सेंचुरी कहाँ है, ओरिएंटल डार्टर इसका स्टेटस क्या है, ठीक है, तो ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसमें बेसिकली न्यूज़ इसलिए है कि बाईस साल के बाद में ये जो ओरिएंटल डार्टर है ये भरतपुर सेंचुरी में नोटिस किया गया है, तो बेसिकली इसीलिए है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से, ये पूछा जा सकता है बिल्कुल, और इसमें बस इतना ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत ज़्यादा दिमाग मत लगाइए।
अगली न्यूज़ की तरफ चलते हैं हम लोग। अगली न्यूज़ इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है अपनी। अब editorial पे आ जाते हैं। editorial में basically no room for complacency. आप लोग देख रहे हैं डेली न्यूज़ आ रही है जो कि ओमिक्रॉन बहुत तेज़ी से फैल रहा है और ये डेल्टा वर्जन से कहीं ज़्यादा ये इसका जो, अ, फैलने का रेट है वो उससे तीन गुना ज़्यादा है। तो इसमें बेसिकली ये कहा, कहा जा रहा है कि आप लोग सतर्क रहिए और इसमें क्यों फैल रहा है, क्यों क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा एक ब्रीफ कर लेते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा काम का कुछ नहीं है, बस ये एक प्रिकॉशनरी आर्टिकल है कि क्या करना चाहिए, डूज एंड डोंट्स टाइप का, तो उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। और <clears throat> no room for complacency. Omicron mild nature is more due to the protection offered by vaccines. अब इसमें ये बोला गया है कि जैसे बार बार आ रहा है कि बहुत माइल्ड है, माइल्ड है, डरने वाली कोई बात नहीं है, वो ठीक है। तो इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि माइल्ड है ठीक है, लेकिन माइल्ड ये उन लोगों के लिए है जो ऑलरेडी वैक्सीनेटेड है, और जो वैक्सीनेटेड जिन नहीं है उसमें ये सिम्टम्स बहुत ज़्यादा विजिबल हैं। तो बिल्कुल भी ऐसा, अ, इसको फॉर ग्रांटेड नहीं लिया था। तो अभी न्यूज़ में ये इसी इसलिए है क्योंकि जो ओमिक्रॉन से रिलेटेड जो पहली डेथ है वो, वो राजस्थान में अभी हुई है, तो इसीलिए ये थोड़ा आर्टिकल ज़्यादा आ गया है न्यूज़ में। जैसे ये है वैक्सीन पर्सन इन राजस्थान, ये है तो राजस्थान में हुई है। इसमें बेसिकली मैं क्रक्स आपको बता देता हूँ, इसमें आपको नोट्स वगैरह कुछ नहीं बनाना है, ये एक अवेयरनेस के तहत है, ठीक है। इसमें आप लोग ज़्यादा परेशान मत होइए और इसे ऐसा जैसे मतलब सिर्फ जानकारी रख लीजिए। ओमिक्रॉन बेसिकली इसमें पहली डेथ जो हुई है वो राजस्थान में हो गई है। तो गवर्नमेंट का ये कहना है कि इसके सिम्टम्स बहुत माइल्ड हैं, लेकिन ये माइल्ड उन लोगों के लिए है जो जिसने पूरी, अ, डोज कंप्लीट नहीं की है, जो वैक्सीनेटेड नहीं है, ये उनके लिए माइल्ड है। मतलब नहीं, अ, मतलब जिन्हों सॉरी मतलब जो माइल्ड उनके लिए है जो वैक्सीनेटेड हैं। अब बहुत से ऐसे केसेस हैं कि जिन जिन्होंने वैक्सीनेशन लिया ही नहीं है, और वैक्सीनेशन अगर नहीं लिया है तो उसमें सिम्टम सीवियर हो जा रहे हैं। तो अच्छा, इसको डिटेक्ट करना भी थोड़ा मुश्किल हो जा रहा है क्योंकि बहुत ही एसिम्टोमेटिक केसेस हैं। तो इसके लिए बेहतर ये होगा कि लोग प्रिकॉशन लें, और प्रिकॉशन, अ, तब तक लें जब तक ये वेव चल रही है इसका, क्योंकि पॉजिटिविटी रेट इसका बहुत ज़्यादा है। अच्छा, अब इसमें क्या है कि, अ, आर्टिकल में क्या बोला जा रहा है कि जैसे लास्ट ये लास्ट में बोला गया है कि वैसे तो माइल्ड है, कोई दिक्कत नहीं है, <coughs> लेकिन इसमें जिस चैलेंजेस इसमें ये आएंगे कि अगर बहुत सारे हेल्थ वर्कर्स ही अगर इसमें बहुत ज़्यादा इन्फेक्ट हो जाएंगे तो हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ही बैठ जाएगा। जब हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर ही उस लायक नहीं रहेगा कि हम लोग लोगों को, अ, मेडिकल फैसिलिटी दे पाएँ, तो फिर ये म-, इसका फैटल हो जाएगा। तो इसीलिए बेहतर ये है कि प्रिकॉशन सभी को लेना चाहिए, इंक्लूडिंग हेल्थ वर्कर्स, और जो सिटीजन्स हैं उनको भी लेना चाहिए।
बेसिकली इसमें यही है कि माइल्ड वैक्सीन आप लगवाइए और इसको थोड़ा सा अवेयर रहिए, बहुत ज़्यादा लापरवाही करने की ज़रूरत नहीं है। द पॉलिट अगली न्यूज़ पे देख लेते हैं, the politics of a minimum support price. ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, इसमें आपको नोट्स कुछ नहीं बनाना है। इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि जब इलेक्शंस आते हैं तो कैसे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती हैं, कैसे एल्यूरिंग नए नए तरीके के जो लोभ लुभावन जो स्कीम्स होती हैं, जैसे आपने सुना होगा कि जो आम एक पर्टिकुलर ये ये देख रहे हैं आम आदमी पार्टी, ये न्यूज़ एक हज़ार जो मंथली जो आ, मतलब वुमेंस के लिए एक है। अब जैसे एक पर्टिकुलर गवर्नमेंट है यूपी में 300 यूनिट बिजली देंगे, तो बेसिकली ये है the politics of minimum support price. तो ये आजकल है, तो इसमें आपको कुछ नहीं करना है, इसको छोड़ दीजिए। हाँ, ये देख लीजिए, ये वाली जो न्यूज़ है इसमें क्या करना है, ये आपका एसे में काम आ जाएगी और ये सोशल इशू में आप ये कर सकते हैं, या सोशल इशू एसे में बेसिकली ज़्यादा काम आएगी। इसमें बेसिकली कहा गया है कि extinguishing the tobacco industry's main narrative. तो बेसिकली अभी ये न्यूज़ में इसलिए है कि हमेशा क्या होता है कि जो टोबैको लॉबी है वो हमेशा कोई ना कोई नैरेटिव सेट करती रहती है कि जब भी गवर्नमेंट ये कहती है कि हमें टैक्स बढ़ाना है तो वो किसी ना किसी एक नए नैरेटिव के साथ में आ जाते हैं कि नहीं अब इसमें एक इलीगल मार्केट है, कुछ है करके। तो इसमें वही डिस्कस ही किया गया है। इसमें जैसे ये बोला गया है कि ये देख, इसमें देख लीजिए, डिस्कस कर लेते हैं कि tobacco is a product that kills more than 30 lakh Indians every year. ये आपके डाटा के लिए भी इम्पोर्टेंट है और आपको जानकारी भी होनी चाहिए। The annual eco economic burden from tobacco use is estimated to be something this much. Above 27 crore people above the age of 15 years and 8.5% of school going children in age group 13 to 15 use tobacco in some form in India. तो ये डाटा है, आप अवेयरनेस के लिए ले सकते हैं और आपको पता होना चाहिए। मतलब इसमें कुछ नोट्स नहीं बनाना है आपको, एक कुछ स्टिकी टाइप का बना लीजिए कि मतलब कोई कितना परसेंट कैसे क्या। अब impact of tax, a large body of literature shows price and tax measures to be one of the most co-effective measures to reduce demand for tobacco co-product. तो ये है बेसिकली इसमें ये है कि आप इसको देखेंगे, मैं ब्रीफ कर देता हूँ आपको कि इसमें ये बोला गया है कि जब भी the narrative of increasing the narrative of increasing illicit trade is something tobacco industry has historically used to preempt potential tax increase on tobacco product. In most countries around the world, the story is no different in India. तो इसमें ये हमेशा ये बोला जाता है कि जब भी गवर्नमेंट ये बोलती है कि हम टैक्स बढ़ाएंगे तो जो ये टोबैको लॉबी है उनका ये कहना हो जाता है कि एक बहुत बड़ा एक मार्केट है जो इलीगल मार्केट है, वो जो टैक्स पे नहीं करता है। अगर आप टैक्स बढ़ा देंगे तो जो लॉबी है बेसिकली उनका तो टैक्स बढ़ेगा, लेकिन इलीगल मार्केट जो रन कर रहा है उस वो उसका शेयर और बढ़ जाएगा। जैसे it is said that it ये है जैसे it it is said that illicit volume in India has grown by 44% from 2011 to 2019, while adding that provide profitable opportunity. ये देखिए, ठीक है, मतलब उनका ये कहना है कि अगर मार्केट है, अगर आप इलीगल मार्केट रन कर रहा है उसको आप रोक तो सकते नहीं हैं, लेकिन अगर आप टैक्स बढ़ा देंगे तो ऐसे लोगों की संख्या बढ़ जाएगी जो चोरी करते हैं। अब चोरी करने वालों की संख्या बढ़ेगी तो टैक्स में निश्चित तौर पर कमी आएगी, कोई टैक्स देना नहीं चाहता है। तो, तो ये है बेसिकली उनका ये कहना है कि इसमें ना बढ़ाया जाए, है ना। और ये हमेशा क्यों बोलते हैं ऐसे कि गवर्नमेंट को ऐसा बोलेंगे तो गवर्नमेंट टैक्स बढ़ाएगी नहीं, लेकिन एक गवर्नमेंट की भी थ्योरी है। गवर्नमेंट का ये कहना है कि अगर ऐसा नहीं है कि हम टैक्स, बहुत बहुत भी ऐसी स्टडीज़ हैं जो गवर्नमेंट ने बोला कि ठीक है सुनते हैं तुम्हारी बात, लेकिन ऐसा है कि बहुत भी रिसर्चर्स जो किए गए हैं, जैसे गवर्नमेंट का कहना यह है कि ऐसा नहीं है कि टैक्स अगर बढ़ा देते हैं तो इलीगल ट्रेड बढ़ जाएगा। गवर्नमेंट ने बोला it is noted that taxes and prices are not the key determinants of illicit trade. ठीक है, sufficient evidence in the literature on illicit trade in cigarette that shows that tax increases only have a minimum impact if at all on illicit trade. मतलब ऐसा नहीं, वो जो बहुत ही नॉमिनल इम्पैक्ट होता है अगर टैक्स बढ़ाते हैं इलीगल ट्रेड में। There are several countries where tobacco taxes are quite high and yet have low level of illegal trade, while there are also countries with high level of high level level of illicit trade despite having relatively low tax rate. Several factors such as the quality of trade administration, मतलब गवर्नमेंट ने अपना उन लोगों की बात जो थी वो खारिज कर दी। ऐसा नहीं है कि मतलब बढ़ेगा तो ऐसे एग्जाम्पल्स हैं और कंट्रीज़ में जहाँ टैक्स बढ़ाते हैं लीगल ट्रेड वहाँ फिर भी कम है। उसके बाद में डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन है टोबैको को लेके, भाई W H O world health organisation है जिस जो कंसर्न रहती है कि ठीक है बिजनेस अपनी जगह है बट पर्सन्स की हेल्थ भी इम्पॉर्टेंट है। अब उसमें क्या करते हैं, world health organisation framework protocol है, उसमें ये कहा उन्होंने कि इलिसिट स्ट्रॉन्ग इलिसिट ट्रेड मतलब जो भी इलीगल ट्रेड है उसको ख़त्म करना है, स्ट्रॉन्ग गवर्नेंस, वो कुछ टूल्स हैं जिससे हम लोग इलिसिट ट्रेड को ख़त्म करके और मतलब अपना इसको कंट्रोल करना है, establishing and securing supply chain. World Health Organization protocol implementing these measures. India has no significant tax increase on any of the tobacco product for the past 4 years. The introduction of GST in 2017, because of which tobacco products have become more affordable as shown in recent studies. There is no scientific or public health rationale. ये, ये आपका हो गया। तो मतलब बेसिकली ये है कि इंडिया ने जो भी डब्ल्यू एच ओ की जो भी नॉर्म्स हैं, जो टूल्स हैं इसको कर्व करने के लिए, वो, आ, इसको यूज़ किया है। चलिए, ये इम्पोर्टेंट उतना नहीं है बट जानकारी के लिए मैंने बता दिया। अच्छा, एक और एक, एक अभी एक डिबेट चल रही है कि जो वुमेंस की जो एज है ये, अ, शादी के लिए 21 इयर्स कर दी गई है। तो एक, ये पब्लिक डिस्कोर्स है, तो ये आप पढ़ेंगे तो आपका एक डिफरेंट व्यू डेवलप होगा। बेसिकली इसमें आपको नोट्स कुछ नहीं बनाना है क्योंकि एक ऑर्डिनेंस जो गवर्नमेंट लाएगी पास होगा, बट एक डिस्कोर्स है, पब्लिक डिस्कोर्स है। You will come to know different views about, uh, different intellectuals, so you should go through this. किसी का क्या व्यू है, क्योंकि हमेशा हम लोग जब कोई भी आंसर राइटिंग करते हैं या ऐसे राइटिंग करते हैं तो we should have at least more than, uh, our opinion, at least one more opinion we should have to write full fledge answer. तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ जरूर लीजिए, नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ये अच्छा है। अब अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ के पास आ जाते हैं। ये बेसिकली चाइना का है। जब भी चाइना कुछ भी होता है तो चाइना जाएगा, अरुणाचल में आ जाएगा, कभी लद्दाख में आ जाएगा। तो बेसिकली वो करता क्या है कि मतलब एक जियोपॉलिटिकल एक आर्म ट्विस्टिंग जिसको बोलते हैं, उसका मतलब ये है कि हम आ गए, ये हमारा एरिया है। होता कुछ नहीं है, कुछ होना भी नहीं है, बट एक, अ, पब्लिक फोरम में एशिया, अ, अ, जो कॉन्टिनेंट है उसमें ये बताना कि नहीं मतलब हम भी हैं यहाँ पे, तो बेसिकली वो ये सब करता रहता है। तो इसमें मतलब कोई न्यूज़ नहीं है, बेसिकली बस ये है कि अभी इस बार आया है, उसने क्या किया है कि जो अरुणाचल का एरिया है उसने क्या किया है, टुट, ये जो न्यूज़ है कॉलिंग टुटिंग एज डोडांग और रिवर सियोम एज ज्यूमी और इवन किबिथू एज दावा डज नॉट अटर। बेसिकली उसने कुछ आया अपने हिसाब से चीनी चानी नाम रख दिया है उसने। अब बोला ये हमारा है, तो इंडियन बोले नहीं ऐसा नहीं है, ये तुम जो करते रहते हो हमेशा ये चलेगी नहीं। इंडियन बोला ये टैक्टिक्स तुम्हारी काम नहीं आएगी, हमेशा तुम यही करते हो लेकिन वो काम नहीं आएगी। अब बेसिकली ये क्या है फिर bridge in Ladakh, referring to the reports of China building a bridge across the Tsangpo in Ladakh, he observed that government was monitoring the activity. Basically एक एरिया है लद्दाख में, अ, जो चाइना के कंट्रोल में है, जो इंडिया नहीं मानती है, बट वो है चाइना के ही पास में, वहाँ वो ब्रिज बना रहा है। तो बेसिकली वही अब इंडिया को भी आपत्ति है, मॉनिटर कर रहा है कि ऐसा तो नहीं है कि तुम हमारे जो ऑक्यूपाइड एरिया है उसमें तुम आ जाओगे। तो बेसिकली यही है, तो वो कोई न्यूज़ नहीं है। हाँ, अगली एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इसको कहता है Hindu group wins five WAN-IFRA awards. अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट ये है, campaign created by the Hindu group bagged five awards at the WAN-IFRA South Asian digital media award. अब वैन इफ्रा अवार्ड क्या है? क्या है वैन इफ्रा अवार्ड? ये basically South Asian digital media award है। You should know this point, make a note of it, ठीक है। और, और क्या है ये? With over 140 entries, WAN-IFRA South Asian digital media award 2020 recognise South Asian publishers who have delivered original and unique digital media projects in the last month. किसको दिया जाता है? जिसने डिजिटल मीडिया में बहुत ज़्यादा अपना योगदान दिया हो, तो ये उसके लिए है। तो मिला किसको है? हिंदू को। पाँच ग्रुप्स में मिला है। क्यों मिला है, ये क्यों दिया जाता है? ये जो डिजिटल मीडिया प्रोजेक्ट में एक आउटस्टैंडिंग, अ, उन्होंने अपनी योगदान किया हो, उनको दिया जाता है। अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़, इसको लंबा नहीं खींचेंगे। M S Subbulakshmi award finale today, ये क्या है इसमें पता होना चाहिए। दो तीन चीज़ें, ये भी पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। रिनाउंड कर, ये बेसिकली है क्या? ये हम्म, ये कर्नाटिक म्यूजिक को प्रमोट करने के लिए, मतलब बेसिकली जो एम एस सुब्बालक्ष्मी अवार्ड है is a tribute hosted by the Hindu and Saregama dedicated to those who continue to celebrate and revere the doyen of Carnatic music. मतलब हिंदू सारेगामा ग्रुप के, के साथ मिलके ये होस्ट किया जाता है। जो कर्नाटिक म्यूज़िक है उसके जो डॉइंस हैं, मतलब जो आर्टिस्ट हैं, उनके जो कलाकार हैं, उनको प्रोत्साहित करने के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। बेसिकली कुछ है नहीं, इंपॉर्टेंट नहीं है, बस M S Subbulakshmi finale award Hindu group और सारेगामा ग्रुप मिलके देते हैं कर्नाटिक म्यूज़िक को प्रमोट करने के लिए। अब इसमें एक ये जानकारी है, मतलब ये आप साइंस एंड टेक के लिए ये आप जान लीजिए। More drones more effective, use drones more effectively, civil aviation ministry. जो ड्रोन्स होते हैं आप लोग जानते होंगे कि ये किस किस चीज़ में यूज़ होते हैं, और सिविल मिनिस-, सिविल एविएशन मिनिस्ट्री ने अभी रिसेंटली बोला है कि ड्रोन्स को कहाँ कहाँ और अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। Third eye in the sky, ministries have been told to exploit drone applications in the domain. Use कहाँ कहाँ होता है? डिफेंस में, surveillance, combat, counter drone solutions में डिफेंस में यूज़ होता है, होम अफेयर्स में यूज़ होता है। होम अफेयर्स में कैसे? VVI security, crime control, raids and counter terror operation. जैसे कभी-कभी, अ, जो वीआईपी मूवमेंट्स होता है, रैलीज होती हैं, पॉलिटिकल रैलीज या कोई भी रेड्स होती है, क-, कोई इंसर्जर-, इंसर्जेंसी इशू होता है, उसमें होम अफेयर्स में यूज़ होते हैं। हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर में यूज़ होता है। Delivery of medicine, sample collection for test. Agriculture में कैसे यूज़ होता है? Crop and soil health monitoring, anti locals work, insurance claim survey, Panchayati Raj, environment, power, road transport etcetera. तो ये, ये आप इतनी, इतनी कटिंग आप रख लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए और कहाँ कहाँ यूज़ हो सकता है वो सब भी आपको जानकारी होनी चाहिए। आते हैं अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ की तरफ। India records over one lakh, one lakh case again. ये वही ओमिक्रॉन के, जब तक ओमिक्रॉन चलेगा ये न्यूज़ आती रहेगी। ओमिक्रॉन है क्या, इसमें बेसिकली ये हुआ है कि इसका जो पॉजिटिविटी रेट है ये पिछली बार डेल्टा जब फैला था उससे कहीं ज़्यादा है। माना जा रहा है कि ये, अ, तीन या चार दिन में डबल कर लेता है। तो इस बार जो वन लाख केसेस हैं ये लेस देन, अ, मतलब, अ, लगभग दस से ग्यारह दिन में ही वन लाख केसेस आ गए हैं। तो मतलब ये माना जा रहा है कि बहुत तेज़ी से फैल रहा है। तो आप लोगों से मैं बोलूँगा कि आप लोग घर पे ही रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाई आप लोग घर पे ही रह के करिए, बहुत सेफ रहने की बहुत ज़रूरत है। और चलिए अगली न्यूज़ की तरफ आते हैं। एक्सपेंडिचर लिमिट फॉर लोकसभा, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट कई पॉइंट ऑफ व्यू से, ये आपके पीटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी है। और ये अब मैं आपको जो डेली क्विज में क्वेश्चंस दूंगा उसमें ये फैक्ट मैं दूंगा आप लोगों को, तो जिससे कि आप लोगों को याद भी हो जाएगा और ये पीटी में क्वेश्चंस इसमें फ्रेम हो सकता है। इसमें क्या है, इसमें लिमिट बढ़ा दी गई है। बेसिकली इसमें लोकसभा और जो स्टेट असेंबलीज हैं उसमें जो एक्सपेंडिचर लिमिट है पहले जो थी उसमें बढ़ा दी गई, बड़े स्टेट्स और छोटे स्टेट्स के लिए, अ, अब बढ़ा दी गई है। जैसे इसमें क्या है कि जो लोकसभा, अ, constituencies were increase to 75 lakhs from 54 lakhs and 95 lakhs from 70 lakhs. इसमें क्या जो छोटे स्टेट्स थे उसमें 54 लाख से बढ़ा के 75 लाख कर दिया गया है और जो बड़े स्टेट्स हैं उसमें 70 लाख से बढ़ा के 95 लाख कर दिया गया है। और वही स-, अ, उसी पैटर्न में जो स्टेट कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं उनका भी जो इलेक्शन, अ, का एक्सपेंडिचर है उसमें छोटे स्टेट्स में जो किया गया है 20 लाख से बढ़ा के 28 लाख कर दिया गया है और जो बड़े स्टेट्स हैं उसमें 28 लाख से बढ़ा के 40 लाख कर दिया गया है। बस बेसिकली वही है और इसमें कुछ ऐसा खास नहीं। अब इसमें रीज़न दिया गया है, ये आप ऐसे में अच्छा सा यूज़ कर सकते हैं। ऐसे में क्या यूज़ करेंगे आप लोग कि क्यों बढ़ाया जाता है और क्यों नहीं, मतलब क्या रीज़न है। मतलब इसमें बताया गया था, कमेटी एक बनाई गई थी, अ, उसमें बताया गया था कि the committee recommended enhancing the limit from taking into account the demand from political parties and the increase in elector from, मतलब जो इलेक्टर्स हैं वो उनकी संख्या बढ़ गई है, प्लस जो, अ, कॉस्ट ऑफ इन्फ्लेशन है वो बढ़ गया है। तो ये रीज़न है। पहले 2014 में से लेकर 2021 तक में पहले आठ सौ चौंतीस, एट थर्टी फोर मिलियन इलेक्टर्स थे, अब नाइन थर्टी सिक्स मिलियन इलेक्टर्स हो गए हैं। तो ये है।
बेसिकली अब लगभग एक लास्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये देख लीजिए। North Korea test hypersonic missile. Hypersonic missile basically होती क्या है? Hypersonic missile moves far faster and are more agile than standard ones. ये स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा होती है, इसका जो आ, क्या कहते हैं हार्म जितना कर सकती है ये नॉर्मल मिसाइल से बहुत ज़्यादा होता है। तो ये है बेसिकली हाइपरसोनिक मिसाइल जो स्टैंडर्ड मिसाइल्स होती हैं उनसे स्पीड में, एजिलिटी में बहुत ज़्यादा होती है। इसका basically US spending billions to interceptor, अभी इसका इंटरसेप्टर बनाया नहीं जा सका है। तो नॉर्थ कोरिया ने रिसेंटली हाइपरसोनिक मिसाइल को टेस्ट किया है, सक्सेसफुली उसको टेस्ट कर लिया है। बेसिकली बस यही न्यूज़ है और आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये ख़त्म हो गई है। और अब हम लोग डिस्कस ये कर लेते हैं कि जो आज के जो बेसिकली फाइव मैजिकल वोकेबलरीज हैं रोज़ की तरह, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। और उसके आज के फाइव वोकेबलरीज इस तरह से हैं। चलिए हम लोग ये पांच जो मैजिकल vocabulary वर्ड्स हैं THE HINDU से हैं, ये आप लोग नोट डे टू डे ज़रूर करिए। और आप लोग को लग रहा होगा ये पांच वर्ड्स ही क्यों दिए हैं, तो पांच मैंने सिर्फ इसलिए दिए हैं कि ईजी टू लर्न, आपके ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन ना पड़े। लेकिन जब आप हर रोज़ पांच तैयार करेंगे, और ये वो है जो हमारी हेडलाइंस में यूज़ होती हैं, जो और मतलब हमारी सब हेडिंग्स में यूज़ होती हैं, और आपको पता होना चाहिए, और आपके पास बिना बर्डन पड़े हुए और आप बहुत सारा vocabulary आपकी तैयार हो जाती है। चलिए पांच वोकेबलरीज में से सबसे पहली है कॉम्प्लेसेंट। कॉम्प्लेसेंट का मतलब आत्मसंतोष होता है, feeling too satisfied with yourself और सिचुएशन। ठीक है, कॉम्प्लेसेंट मतलब जैसे हम किसी बात काम को करते हैं उसमें हम लोग असंतुष्ट हो जाते हैं, कॉम्प्लेसेंट मतलब आत्मसंतोष। ग्लिम्स, ग्लिम्स का मतलब होता है झलक या झांकी, glimpse of something, glimpse of a movie. Glimpse मतलब होता है कोई भी चीज़ जो एक झलक हम लोग को जिस चीज़ की मिलती है। अगला वर्ड है नैरेटिव। नैरेटिव मतलब होता है description of events in a story, घटनाओं का वर्णन। जैसे हम लोग ने टोबैको वाला न्यूज़ पढ़ी थी, उसमें लिखा था ना कि टैक्स एवेजन के लिए वो नैरेटिव एक बिल्ड करते हैं टैक्स एवेजन, ये वहाँ से उठाया गया है नैरेटिव। क्यूमुलेटिव, निरंतर बढ़ने वाला, increasing steadily in amount. Cumulative मतलब जो धीरे धीरे बढ़ता रहता है, आपको पता नहीं चलता। जैसे आपकी नॉलेज है तो आज आप ये पांच वर्ड्स ये पढ़ रहे हैं, आप धीरे धीरे पांच वर्ड डेली पांच पांच वर्ड्स जब पढ़ेंगे तो at the end of day आपकी क्यूमुलेटिव नॉलेज बढ़ती जाएगी। और जब आप हो सकता है कि ये वर्ड यूज़ करने का वक्त आए तो आपको याद भी नहीं होगा कि आप वो ये वर्ड्स वहाँ यूज़ करना शुरू कर देंगे। तो ये आपकी क्यूमुलेटिव नॉलेज है, आपने इसके लिए एफर्ट नहीं डाला बट आपका तैयार हो गया। आखिरी और इम्पॉर्टेंट वर्ड है प्रीएम्प्ट, किसी बात को होने ना देना, to prevent something from happening. Preempt मतलब होता है कि आप किसी भी चीज़ को मतलब रोकते हैं होने से। ठीक है, ये आपका फर्स्ट पेज में ये न्यूज़ थी। तो okay guys, thank you so much और थैंक यू। कल हम लोग मिलते हैं इसी टाइम इसी वक्त मिलेंगे और फिर से नए वर्ड्स और नए हिंदी हिंदू एनालिसिस के साथ में। Thank you so much.